हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? तो जो मैंने कल ब्लॉग शेयर किया था करवा चौथ का शाम तक का, वही साढ़े सात बजे तक का, उसके बाद का ये ब्लॉग है पूजा के टाइम का। तो अभी यहाँ पर जो पूजा का टाइम है वो भी हो रहा है और मैं जो है खूब अच्छे से तैयार हो गई हूँ। रेड कलर की साड़ी पहनी है, रेड नहीं है, इसका कलर जो है थोड़ा सा चेरी रेड कलर का लग रहा है। और ये साड़ी मैंने ख़रीदी नहीं है, मतलब इस बार करवा चौथ पे मैंने नहीं ख़रीदी साड़ी, ये मुझे मिली है मायके की तरफ से, मौसी के यहाँ से। मेरी जो मौसी हैं तो मौसी की जो है मतलब जो बहू हैं उनकी बिटिया रानी का मुंडन हुआ था, तो फिर भाभी ने मुंडन में मुझे जो है दी थी। और जब मुझे साड़ी जो है मुंडन उसी टाइम पे हुआ था, मुंडन हुआ था शायद छः नवंबर को, नहीं छः उसको क्या बोल रही हूँ, छः नवंबर नहीं सॉरी, उसमें हुआ था अक्टूबर में हुआ था, पंद्रह अक्टूबर को, सोलह अक्टूबर को। तो फिर मैंने सोचा कि चलो अब साड़ी तो मिल ही गई है, मैं क्यों नई साड़ी ख़रीदूँ, और इसी को मैंने जो है सही कर लिया, मतलब ब्लाउज वगैरह सिलवा लिया, फॉल वॉल लगा ली, तो यही मैंने पहन ली है। और यहाँ पर अपनी पूरी जो है पूजा की थाली मैंने लगा ली है। करवा माता जो है मैंने करवा माता का करवा और जो मेरा करवा है तो दोनों रखे हैं थाली में। और मैंने थोड़ा थोड़ा प्रसाद डाला है, बिल्कुल ज़रा ज़रा सा, क्योंकि जो पूजा करती है लेडीज़ वही प्रसाद खाती हैं करवे का, तो इस वजह से मैंने थोड़ा थोड़ा प्रसाद डाला। चूरा जो है बहुत ज़्यादा मुझसे खाया भी नहीं जाता है। तो अभी जा रही हूँ छत पे पूजा करने के लिए, और साड़ी पहन के थोड़ा अटपटा लगता है जीने पे चढ़ते हुए, थोड़ा डर भी लगता है। मेरे यहाँ पे पत्थर लगे हैं तो पैर जो है बहुत जल्दी स्लिप होता है। और आज जो है पतिदेव पूरा जो है ख्याल रख रहे हैं साथ में। अपने फ़ोन से जो है मतलब मेरे फ़ोन से तो ब्लॉग बन रहा है, लेकिन अपने फ़ोन से भी पूरी जो है मतलब जितनी वीडियो बना सकते हैं कोई कसर नहीं छोड़ी है। आज के दिन कुछ ज़्यादा ही ख्याल रखे हुए हैं। और यहाँ पे जो है मेरे नीचे वाली छत पे तो वैसे भी चंद्रमा भी नहीं दिखती हैं सही सही से, तो बिल्कुल ऊपर वाली छत पे गई हूँ और अभी जीने पे चढ़ते हुए जो है नज़र पड़ गई पैर पे। तो मैंने दिन में सूट पहन रखा था, उसी जो है पजामे के ऊपर ही मैंने साड़ी पहन ली, तो थोड़ी मुझे हँसी आ गई, पजामे जो है नीचे से दिख रही थी पैरों से, लेकिन कोई नहीं, इतना चलता है घरों में, इतना तो होता है। और फिर जो है साड़ी दो ही घंटे के लिए पहननी थी, तो फिर मैंने कहा चलो क्यों मैं जो है चेंज करूँ, मैं पहन लेती हूँ। कई बार जैसे लेगी होती है, पजामी होती है, तो ऊपर से मैं साड़ी पहन लेती हूँ। और अभी जो है आ गई हूँ चौक में, तो हमारे यहाँ पे जो है चौक बनता है, चाहे आँगन में बनाओ या छत पे, तो हमारी बिटिया रानी ने छत पे बनाया है। और चौक में जो है चंद्रमा और क्या बोलते हैं तारे, थाली, पूजा का लोटा, यही सारी चीज़ें बनती हैं। तो बिटिया रानी को जो भी आता था थोड़ा थोड़ा उन्होंने जो है बना दिया है। और उसके बाद मैंने अपनी यहाँ पर जो पूजा है तो वो शुरू की है। और हमारे यहाँ पे जब पूजा होती है, चंद्रमा उगती हैं तो जब पूजा की जाती है तो करवे जो है खोल दिए जाते हैं। मेरी मम्मी बताती हैं कि थोड़ी देर के लिए जो है करवे खोल दिया करो। तो अभी देखो चंद्रमा उग आई हैं और यहाँ पर मैंने अपनी पूजा जो है वो शुरू कर दी है। और देखो त्यौहार मनाने का तरीका हर जगह पे अपने अपने तरीके से होता है। कहीं पे किसी और तरीके से मनाया जाता है, कहीं पे कुछ और लगता है पूजा में। अलग अलग चीज़ें लगती हैं और अलग अलग तरीके से मनाते हैं। तो हमारे यहाँ यूपी में ऐसे ही मनाते हैं चौक बना करके। जैसे यहाँ पे देखो चौक बना दिया है तो चौक में ही बहुत सारी चीज़ें बनती हैं और फिर उसके बाद उसी में पूजा होती है। बहुत जगह देखो जैसे शाम को ही चार पाँच बजे ढेर सारी लेडीज़ बैठ के पूजा कर लेती हैं और उसके बाद रात में जब चंद्रमा निकलती है तो फिर चंद्रमा को अर्घ देती हैं। लेकिन हमारे यहाँ यूपी में ऐसा नहीं होता है। हमारे यहाँ यूपी में जब चंद्रमा उगती हैं उसी टाइम पे जो है चौक में बैठ के पूजा होती है। पहले चौक में पूजा होती है, फिर उसके बाद जब चंद्रमा उगती हैं तो फिर उनको अर्घ दे करके फिर जो है व्रत खोला जाता है। तो यहाँ पर मैंने अपनी सारी चीज़ें रख ली हैं चौक में और फिर मैं पूजा कर रही हूँ। और फ़ोटो मैंने करवा माता की रखी है। तो अब तो देखो मार्केट में बहुत सारी जो है करवा माता की फ़ोटो भी आती हैं, साथ में कैलेंडर वगैरह बहुत कुछ आते हैं, तो आप कुछ भी रख लीजिए। और उसके बाद यहाँ पे ये देखिए पतिदेव लेकर के आए हैं आम की लकड़ियाँ। तो हमारे यहाँ पे जो है अग्यारी भी पड़ती है और पतिदेव जब तक जो है लकड़ियाँ रख रहे हैं, अग्यारी डालने का इंतज़ाम कर रहे हैं, तब तक मैं करवा माता की कथा पढ़ रही हूँ। तो यहाँ पर मैं जो है करवा माता की कथा ही पढ़ रही हूँ और मैं हर साल पढ़ती हूँ करवा माता की कथा। तो जो है बच्चे सुन लेते हैं, हस्बैंड होते हैं वो सुनते हैं और उसके बाद कथा पढ़ने के बाद ही मैं जो है बाकी की पूजा करती हूँ। तो अभी देखिए हस्बैंड ने जो आम की लकड़ियाँ हैं वो भी रख दी थी, तो फिर मैंने अग्यारी डाल दी और उसके बाद यहाँ पर मैं इनके रक्षा सूत्र बांध रही हूँ। तो ये रक्षा सूत्र भी बांधती हूँ, कहते हैं कि बांधना भी चाहिए, एक दूसरे को बांधना चाहिए। पति जो है पत्नी के हाथ में बांधे और पत्नी पति के हाथ में। कहते हैं कि एक तरीके से वचन होता है एक दूसरे के साथ साथ जन्म निभाने का। वैसे तो देखो बातें ही हैं, अगर कहा जाए तो सब कुछ बातें हैं, बस मानने की बात है। अगर एक दूसरे के प्रति प्यार है, दिल में विश्वास है, तो बस जो है ज़रूरत ही नहीं है किसी सूत्र की। लेकिन ये सारी चीज़ें पूजा पाठ में होती हैं और ये सारी चीज़ें जो है एक लेडीज़ के लिए, एक औरत के लिए बहुत महत्व रखती हैं। तो फिर ये सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं और इन सबको करने में खुशी भी बहुत मिलती है। तो अभी इनके रक्षा सूत्र बाँध दिया है, उसके बाद यहाँ पर मैं अग्यारी डाल रही हूँ और अग्यारी डालने के बाद फिर जो है चंद्रमा उगी हैं तो उनकी पूजा होगी। और हमारे यहाँ यूपी में एक चीज़ और भी कहते हैं कि जैसे ही चंद्रमा उगे वैसे ही पूजा शुरू कर दो, जैसे ज़्यादा टाइम हो जाता है, थोड़ा लेट हो जाओ तो फिर कहते हैं कि बूढ़ी हो गई, ऐसा होता है मतलब लोग बातें करते हैं बहुत जगह पे, मुझे नहीं पता, लेकिन ऐसे हमारे इधर भी कहते हैं कि जैसे चंद्रमा जब उगे, ये देखो चंद्रमा उग आई हैं, तो मैंने जो है फटाफट चौक में पूजा करी। उसके बाद यहाँ पर मैं चंद्रमा को अर्घ दे रही हूँ और हमारे यहाँ पे जो है सोने की धार से अर्घ देते हैं, तो फिर मैंने अपना मंगलसूत्र लगा लिया था नीचे। तो चंद्रमा को अर्घ देने के बाद, पूजा करने के बाद, आरती करने के बाद बारी आती है पतिदेव की। तो पता है इनसे दो मिनट जो है खड़ा भी नहीं हुआ जाता कैमरे के सामने, थोड़ा सा झिझक जाते हैं। लेकिन इन्हें क्या पता कि पूरा दिन वाइफ जो है भूखी प्यासी इसी पल के लिए रहती हैं। ये जो पल होते हैं बड़े प्यारे होते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होते हैं, साथ में एक जो है ना मन को छूते हैं, बहुत ज़्यादा प्यारे होते हैं ये पल। तो अभी यहाँ पर जो है मैंने इनकी भी जो है पूजा की है, पैर छू लिए हैं और फिर मैं आ गई हूँ नीचे। तो नीचे मैं यहाँ पर जो है तुलसी मैया की पूजा कर रही हूँ। और जैसे ऊपर चाँद को देख के मैं तुरंत जो है व्रत नहीं खोलती हूँ, जो मैं पूजा करती हूँ, जैसे पूजा की थाली में दीपक रखती हूँ तो वो लास्ट दीपक मैं यहाँ पे रख देती हूँ तुलसी मैया के पास। जब से मैंने तीन साल से तुलसी माता लगाई हैं, माता रानी की कृपा से मैं हमेशा जो है पहले इनकी पूजा करती हूँ लास्ट में नीचे उतर के, फिर उसके बाद मैं जो है अपना व्रत खोलती हूँ। तो यहाँ पर मैंने पूजा की और सच में सबने बड़ी हेल्प की, बच्चों ने, हस्बैंड ने। अकेले जो है सारा कुछ ऊपर लेके भी नहीं जाया जाता, तो बिटिया रानी ने, बच्चों ने, मतलब आर्यन ने बहुत हेल्प की। और अभी आपको जीने पे दिख गया होगा हमारा डुग्गू, तो डुग्गू को मैं नीचे बंद करके गई थी। ऐसा कुछ भी होता है तो डुग्गू बहुत शैतानी करता है, बहुत शरारत करता है, मतलब कुछ भी नहीं करने देता है। जब भी कुछ जैसे नीचे कुछ करना होता है तो इसको ऊपर बंद करती हूँ, अगर ऊपर कुछ करना है तो फिर नीचे, तो नीचे बंद करके गई थी और जैसे ही उसने देखा वैसे ही फिर से जो है पीछे पीछे घूमने लगा है। और अभी आ गई हूँ कमरे में, थोड़ा आराम से बैठ गई हूँ। तो यहाँ पर जो है अपना व्रत खोल रही हूँ और इनको मैं मीठा खिला रही थी, तो, तो ये कह रहे थे कि तुम खा लो, पूरा दिन भूखी रही हो। लेकिन पता है क्या होता है, पूरा दिन भूखे रहने के बाद ना ही एकदम से कुछ खाया जाता है और ना ही ज़्यादा पानी पिया जाता है। तो अभी जो है एक दूसरे का मुंह मीठा करा करके यहाँ पर जो है अपना व्रत खोल लिया है और हमारा डुग्गू भी आ गया है मीठा खाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, इस वाले ब्लॉग को अब यहीं पर एंड करती हूँ और मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। ये मेरे पुराने जो है बीते हुए पल थे जो मैं आप सबके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ में चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए।